अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे और अच्छे से अपना काम भी कंप्लीट कर रहे होंगे। तो आज हम स्टार्ट करते हैं अपनी एक्सरसाइज 4.3 का। Explain why the following are linear dependent set of vectors. हमने सिर्फ डिपेंडेंट वालों को आइडेंटिफाई करना है इसमें से। क्लियर? फर्स्ट कंडीशन देखिए, हमारे पास टू वेक्टर्स गिवन है, यू वन और यू टू. अब अगर हमारे पास एक वेक्टर जो है वो दूसरे का स्केलर मल्टीपल हो तो ये डिपेंडेंट वेक्टर्स होंगे। जैसे अभी यहाँ पे जो हमारे पास हमारा यू वन है उसे फाइव माइनस फाइव से मल्टीप्लाई करवाएं तो यू टू वेक्टर बन जाएगा। क्लियर? इट्स मीन ये हमारे पास डिपेंडेंट वेक्टर है। इसके बाद बी ऑप्शन में देखिए हमारे पास तीन वेक्टर्स गिवन हैं और तीन वेक्टर हैं, तो आपने ये चेक करना है क्या इनकी एडिशन किसी दो नंबर्स की एडिशन जो है वो किसी थर्ड के इक्वल आती है यहाँ पर या नहीं आती। अगर किसी थर्ड के इक्वल आ गई इट्स मीन ये भी डिपेंडेंट केस में आ रहा है। तो अब डायरेक्टली हमारे पास किसी दो नंबर की एडिशन ना ही सब्ट्रैक्शन आ रही है तीसरे के इक्वल, तो अब आपने अपने डिटर्मिनेंट वाला केस जो है वो यूज़ करना है। फर्स्टली वेक्टर ए फर्स्ट को लिखना है, सेकंड थर्ड, या फिर आपने इस तरह से अपनी डेफिनेशन लिखनी है K one U one plus K two U two plus K three U three is equal to zero. Clear? और फिर आपने अपने रिज़ल्ट को आइडेंटिफाई करना है और डिटर्मिनेंट फॉर्म में लिखना है, और फिर डिटर्मिनेंट फॉर्म में लिखने के बाद चेक करना है कि क्या आपके पास ट्राइवल सोल्यूशन आता है या नॉन ट्राइवल सोल्यूशन आता है। अगर नॉन ट्राइवल सोल्यूशन आएगा तो क्लियरली ये आपके पास डिपेंडेंट वेक्टर्स होंगे। ओके, अब इसी तरह सी वाला पॉइंट है P one P two P और सॉरी पी टू, जस्ट आपके पास टू पॉलिनोमियल्स हैं। अब यहाँ पे भी आप यही वाला ला यूज़ कर लीजिएगा, स्केलर वाला। अब ये मल्टीप्लाई हो रहा है टू से और टू से मल्टीप्लाई होकर हमारे पास पी टू बन जाती है, इसका मतलब है ये भी डिपेंडेंट है। इसी तरह डी वाला वेक्टर जो है हमारे पास मैट्रिक्सेस फॉर्म में वो भी मल्टीप्लायर हैं माइनस वन के, तो ये भी हमारे पास डिपेंडेंट केस आ गया। क्वेश्चन नंबर टू देखें, which of the following sets of vectors in R three are linearly dependent. अब टू का पेयर है हमारे पास, तो टू के पेयर में हम ये चेक करेंगे मल्टीपल है या नहीं, तो ये एक दूसरे के मल्टीपल नहीं है, इसलिए ये डिपेंडेंट केस भी नहीं है।
नेक्स्ट बी वाला पार्ट है। बी वाले पार्ट के लिए आपको अपनी मैट्रिक्स बनानी पड़ेगी। मैट्रिक्स बना के फिर आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा, यानी K one U one plus K two U two up to so इस तरह से आपको फिर मैट्रिक्स बनानी है इसकी। के वन एलिमेंट्स को निगलेक्ट करते हुए कांस्टेंट की, और फिर आपने सेम वही रिजल्ट चेक करना है। सी के लिए भी स्केलर मल्टीप्लिकेशन से ही चेक करेंगे, लेकिन क्लियरली ये भी हमारे पास डिपेंडेंट नहीं है। डी वाले पॉइंट में देखिए हमारे पास फोर वेक्टर हैं और उनकी जो पोजीशंस हैं थर्ड डायमेंशन है हमारे पास। हर वेक्टर में तीन नंबर्स हैं, इसलिए ये थ्री डायमेंशन है। तो इसे चेक करने के लिए भी आप इसको डिटर्मिनेंट केस में लिख कर चेक कर सकते हैं। और एक और बात स्टूडेंट्स, अगर हमारे पास इस तरह से फोर वेक्टर्स गिवन हो तब भी हम ये चेक करते हैं कि क्या कोई से दो नंबर्स ऐड या सब्ट्रैक्ट होकर या किसी नंबर से मल्टीप्लाई होकर और फिर ऐड होकर कोई थर्ड वेक्टर इन्हीं में से कोई वेक्टर बनाते हैं। अगर ऐसा हो कि वो बनाते हों तो फिर हम प्रीवियस वालों को डिस्कार्ड कर देते हैं और सिर्फ उस वेक्टर को बाकी वालों में शामिल करके कंसीडर करते हैं कि अब ये वेक्टर रह गए, और फिर दोबारा से वही डेफिनेशन को चेक करते हैं क्या अब इन तीनों में कोई रिलेशन तो नहीं है। क्लियर? तो इसे भी आपने डिटर्मिनेंट केस में चेक कर लेना है। Which of the following set of vectors in R four are linearly dependent. अब यहाँ पे हमारे पास फोर बाय फोर मैट्रिक्स बने बनेगी, तो ऑब्वियसली ये आपका मैट्रिक्स से ही सॉल्व होगा, ये वाला फर्स्ट वाला। और बी वाला ऑप्शन जो है ये आपका डायरेक्टली बी डिपेंडेंट नहीं लग रहा। अगर आप इसको ब्रैकेट्स में चेक भी करेंगे तो भी ये आपके पास डिपेंडेंट केस जो है वो नहीं बनेगा। सी में सी में भी आपको डिटर्मिनेंट केस में लिखकर फिर चेक करना पड़ेगा, वही रूल्स है, रो ऑपरेशंस अप्लाई करने हैं और सिमिलर केस डी भी डी भी आपने इसी तरह चेक करना है। Which of the following sets of vectors in P two are linearly dependent. अब इसी तरह यहाँ पे डिपेंडेंट चेक करना है और ये भी आपने उसी डेफिनेशन से के वन पी वन, क्योंकि पॉलिनोमियल है, फर्स्ट को पी वन कह लें, सेकंड को पी टू कह लें और थर्ड को कह लें पी थ्री। तो फिर आप यहाँ से इसको कॉफिशिएंट टाइप आप अरेंज कर लें, जिस तरह से मैंने आपको एक एग्जांपल सॉल्व करके सेंड की थी डेफिनेशन में, उसी को लें और इसको सॉल्व करके चेक कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आपके पास सोल्यूशन नॉन ट्राइवियल है तो मीन आप ये आपका ये डिपेंडेंट केस है। अगर ट्राइवियल सोल्यूशन होगा, trivial solution mean zero, zero solution हो, तो फिर आपके पास ये इंडिपेंडेंट केस है। और ये are vectors in R three that have their initial points at the origin in each part determine whether the three vectors lie in a plane.
ओके, अगर बच्चों हमारे पास वेक्टर्स जो हैं वो डिपेंडेंट हो जाएं, यानी हम उस पर डिपेंडेंट केस की डेफिनेशन अप्लाई करें और हमारे वेक्टर्स डिपेंडेंट हो जाएं, तो it's mean they are lie on a plane. अगर ये इंडिपेंडेंट केस बना दें ये वेक्टर्स, तो फिर हम कहेंगे कि ये वेक्टर हमारे पास जो हैं ये not lie in a plane. Clear? तो ए बी को आपने इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट केस के ज़रिए चेक करना है। ये क्वेश्चन नंबर सिक्स में भी यही चेक करना है आप लोगों ने ए बी सी पार्ट्स में कि ये आपके पास लाई करते हैं ना प्लेन और not. Show that the three vectors v1, v2, v3 form a linearly dependent set in R4. तो डिपेंडेंट सेट है, आपने क्लियरली इनको डिटर्मिनेंट में चेक कर लेना है। ऑब्वियसली ये आपके डिपेंडेंट ही होंगे। क्लियर? ठीक है, ये डिपेंडेंट होंगे। अब नीचे वाला क्वेश्चन देखें, बी पार्ट इसका express each vector in part A as a linear combination of the two vector. अब हमें क्या कहा गया है कि अब हमने लीनियर कम्बिनेशन भी बनाना है, क्योंकि ये डिपेंडेंट केस बना रहे हैं इसलिए अब हमें यहाँ पे इसकी लीनियर कम्बिनेशन भी बनानी है, वो नीचे पार्ट में हमें पूछा जा रहा है। तो लीनियर कम्बिनेशन बनाने का इजी वे ये है कि आप के वन और के टू के और के थ्री, क्योंकि यहाँ पे तीन वेक्टर हैं तो तीनों के वैल्यूज़ फाइंड आउट कर लें, या फिर आप सोल्यूशन को यूँ लिखें V three is equal to K one V one plus K two V two, और यहाँ से दोनों इस साइड की इक्वेशन को सॉल्व करें और दोनों साइड के वैल्यूज़ को कंपेयर करवा लें, तो आपके पास सिंपल टू वेरिएबल में इक्वेशन बनेगी के वन और के टू में, जिसे सॉल्व करना भी इजी होगा। तो आप इजीली के वन और के टू की वैल्यूज़ फाइंड कर लीजिएगा और वो वहाँ पे रिप्लेस करवा दीजिएगा।
ये देखें, सबसे पहला आंसर आपका सॉल्व होकर ये आ जाएगा, चाहे ये आए ये आए ये आए। आपने अगर we three को इस पॉइंट पे रखा होगा तो के वन ये आ जाएगा, के टू ये आ जाएगा। लेकिन अगर आपने we one को इस साइड पे रखा होगा तो के टू ये आ जाएगा, सॉरी के वन, हम इसको के वन ही कंसिडर करते हैं फर्स्ट को, और के टू ये आ जाएगा आपके पास, ठीक है। तो इसी डेफिनेशन से देखें, अगर आपके पास ये रिज़ल्ट है तो आप ये रिज़ल्ट इजीली बना सकते हो, यानी सेवन से दूसरे वेक्टर वहाँ चले जाएं, और इसी तरह ये वेक्टर भी बन सकता है और ये वेक्टर भी बन सकता है। आल पॉसिबल लीनियर कम्बिनेशन हैं, तो लीनियर कम्बिनेशन के लिए पहले यहाँ पे वी थ्री रख लें, फिर we to रख लें, फिर we one रख लें, आप इजीली बाकी वाले भी नंबर्स फाइंड आउट कर पाओगे और काफ़ी इजी होगा इस तरह से सोल्यूशन फाइंड करना भी, राइट।
चलें जी, क्वेश्चन बस वहाँ तक रखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट भी कर लें बल्कि। Show that three vectors V one two three form linearly dependent set in R four. Express each vector in part A as a linear combination of the other vector, और आपने इसी लीनियर कॉम्बिनेशन को बनाना है बाकी तीनों के लिए, ठीक है। आपने ट्राई करना है इन क्वेश्चन को, फिर मुझे बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।